अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़रीन, आप देख रहे हैं Zarin Kitchen. अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बनाते हैं। आज हम बनाएंगे आलू बैंगन की करी। आलू बैंगन की करी बनाने के लिए मैंने लिया है आधा किलो आलू, आधा किलो बैंगन, जिसे मैंने इस तरह बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और नमक के पानी में डालकर रखा है ताकि ये काले ना हों। चार मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे मैंने प्यूरी बना लिया है, एक बड़े साइज़ का प्याज, हरा धनिया, दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ी सी कसूरी मेथी और वन टीस्पून शेजवान चटनी। मसालों में स्वाद अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। चलिए बनाना शुरू करते हैं। आलू और बैंगन की करी बनाने के लिए हम बैंगन और आलू को फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया था। अब इसमें डाल देंगे बैंगन और इसे फ्राई कर लेंगे। बैंगन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तेल में आलू को भी फ्राई कर लेंगे। आलू भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, इन्हें भी हम निकाल लेंगे। अब जिस तेल में हमने आलू और बैंगन को फ्राई किया था उसी तेल में हम करी बनाएंगे। तेल बहुत ज़्यादा था इसलिए मैंने इसमें से थोड़ा सा तेल निकाल दिया है। अब इसमें डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा हल्का सा फ्राई हो जाए फिर हम इसमें डाल देंगे प्याज। प्याज को अच्छा सा गुलाबी रंग आने तक फ्राई कर लेंगे। ये देखिए प्याज अच्छे से गुलाबी हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट और उसका कच्चापन दूर होने तक इसे पका लेंगे। अदरक लहसुन तेल में अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे सारे मसाले। मसालों को भी इसमें हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे शेजवान चटनी, मिक्स कर लेंगे। साथ ही डाल देंगे टमाटो प्यूरी।
टमाटर को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढककर तीन से चार मिनट पका लेंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से पक नहीं जाते। लो फ्लेम पर पकते हुए टमाटर को पाँच मिनट हो चुके हैं। चलिए खोल कर देखते हैं। ये देखिए, टमाटर अच्छे तरह से इसमें पक चुके हैं। तेल भी इसमें अलग होने लगा है। मसाला इसमें अच्छे से भुन चुका है। अब मसालों में डाल देंगे आलू और बैंगन जो हमने फ्राई करके रखे थे, इन्हें भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही डाल देंगे एक कप जितना पानी। पानी डालकर मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढककर
लो फ्लेम पर इसे 10 मिनट पकने देंगे। आलू और बैंगन को जब हमने फ्राई किया था, तभी वो आधे पक चुके हैं और जो थोड़ी कसर बाकी है वो मसालों में पक जाएँगे।
लो फ्लेम पर बैंगन को पकते दस मिनट हो चुके हैं। चलिए खोल कर देखते हैं। ये देखिए, बैंगन और आलू इसमें अच्छे से पक चुके हैं। आलू भी इसमें अच्छी तरह से गल चुके हैं। ये देखिए, अब इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी और हरा धनिया। अब इन दोनों को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक कर एक मिनट के लिए इसे पकने देंगे। इसे पकते एक मिनट हो चुका है, ये तैयार है। चलिए इसे सर्व करते हैं। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी हमारी आलू बैंगन की करी बनकर तैयार है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।